हमारे बॉड़ी की सबसे खास बात यह है कि हमारे बॉड़ी में जब भी कोई नूट्रिंस की कमी होती है तो बड़ी बीमारी होने से पहले हमारा सरीर छोटे संकेत देखर अपने अंदर होरे हलचल के बारे में कई तरह से बताने का कोशिज करता है और जिसे जादतर लोग साधरन समझ कर देख कर भी अंदेखा कर देते हैं और इसलिए आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे लच्छनों के बारे में जानेंगे जिसके मदद से आप ये पता लगा सकते हो कि आपके बॉड़ी में कौन सी बिमारी होने वाली है तो कुछ भी हो जाए एक बार वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा क्योंकि ये वीडियो आपको निरोग और स्वस्त रखने में बहुत मदद करने वाली है अगर आपको सुबा उड़ते ही थकान मैसूस होता है या दिन खतम होते होते आप बहुत जाता ठक जाते हो और ये आपके साथ कई दिनों से हो रहा है तो इसका सीधा अर्थ है कि आपके बॉड़ी का सुगर लेवल बढ़ चुका है क्योंकि जब आपके बॉड़ी का सुगर लेवल बढ़ता है तो आपका बॉड़ी आपके बॉड़ी के एनरजी को ठीक तरीके से यूज नहीं कर पाता साथ ही बॉड़ी सेल्स ठीक तरीके से एटीपी एनरजी बना नहीं पाता है और जिसके वज़े से आप हर वक धकावट महसूस करते हो हर समय लेजी लगता है ऐसे इस्तित parti में आपके लिए सही यही होगा कि जितना हो सके आप मीठा से दूर रहें और अगर आपको मीठा खाना भी है तो आप सहत का इस्तिमाल करें और नहीं तो यहीचीज अगर लंबे समय तक चलती है तो आपको सुगर भी हो सकती है नमबर टू, ब्रस करते वक्त या फिर कोई भी सक्त चीज खाते वक्त, मसूलों से खूनाना, जोड़े में दर्थ और इसकीन रूखा पर जाना, ये संकेत ये करती है कि आपके बॉड़ी में बिटामिन C की कमी है, त्योंकि बिटामिन C एक अच्छा एंटी ओक्सिडेंट हो ठीक तरीके से काम करती है, इसके साथ साथ बिटामिन C के मदद से ही हमारा बॉड़ी आइरन को एबजॉर्ब करता है, और जब आपके बॉड़ी में बिटामिन C की कमी होने लगती है, तो बॉड़ी आइरन को बहुत कम एबजॉर्ब कर पाती है, और जिसके वज़े से आपका खुन पतला होने लगता है, इसके साथ साथ गठिया जैसे समिस्या भी होने लगती है, तो बिटामिन E के कमी को पूरा करने के लिए आमला, नेमबू, संत्रा और अम्रूज जैसे चीजों को आप अपने डाइट में एड़ कर सकते हो, नमबत थ्री, इसकीन का पिला प अपके बॉड़ी का ब्लड सर्कुलेट करता है, ऑक्सिजन एक जगा से दूसरे जगा पहुंचती है, और आपके बॉड़ी को एनरजी मिलती है, और अगर लंबे समय तक आपके बॉड़ी में आईरन और हिमोगलोबिन की कमी रहती है, तो आपको एनिमिया जैसे रोग भी हो सकती है, तो आईरन और हिमोगलोबिन के कमी को अपने बॉड़ी में पूरा करने के लिए पालक, अंडे, बीन और बीट रूट को अपने डाइट में सामिल कर सकते हो, लबब फो, कमजोर दात, कमजोर नाखुन और हड़ियों में दर्ध होना, आपके बॉड़ी में केलस केलसियम की कमी है न, तो आप अगर कहीं पे गलती से गिर भी जाते हो, तो तुरंत आपकी हड़िया तूट जाएगी, इसके अलाबा, अगर आप कहीं पे लंबे समय तक बैठे रहते हो, या फिर किसी भारी समान को उठाते हो, तो आपके हड़ियों में दर्ध होगी, और स जल्दी जल्दी बिमार पढ़ना, जोडे में दर्ध, सीर में दर्ध, डिप्रेशन और सरीर में दर्ध होना, आपके बॉड़ि में बिटामिन D के कमी को दर्साती है, और यहां तक जब तक आपके बॉड़ि को बिटामिन D नहीं मिलेगी न, तो आपकी हड़ियां केलसियम को एबजौर भी नहीं कर पाएगी इसका सीधा अर्थ है कि आपकी हड़ियां कमजोर रहेगी और आप बहुत जल्दी लेजी हो जाओगी के साथ साथ बिटामिन डी आपके ब्रेन को भी सारब करने में मदद करता है और जब बिटामिन डी की कमी होती है तो आपका धिमाग हर बार बार पिटार आना देखिए अगर आपके साथ कभी कतार ऐसा हुआ है तो इसमें घखराने वाली कोई बात नहीं है लेकिन बार बार मार के साथ ऐसा हो रहा है तो यह भी आपके बॉडि के सूगर लेबल को बढ़ा हुआ द्रसाती है क्यूंकि जब आपके body का sugar level बढ़ता है तो आपका kidney liquid को बहुत कम absorb कर पाता है और जिसके वज़े से आपके body का liquid directly बाहर निकलती है और इसके वज़े से आपको बार-बार पिसाब आने लगता है तो देखिए अगर आपके साथ बहुत लंबे समय से ऐसा हो रहा है तो एक बार आप डॉक्टर से जरूर मिले क्योंकि अभी नहीं लेकिन बाद में आपको सुगर जरूर होने वाला है नमबर सेबन साप दिखाए ना देना होटो में अलसर मू के कोने में दाना होना और एक ही जगह पे पिंपल बार बार होना आपके बाड़ में बिटामिन B के कमी को दर्शाती है नमबर एक कहीं कड़ जाने पे लंबे समय तक खोन ना रुकना एक ही जगह पे बड़े बड़े पिंपल होना एकजीमा या फिर किसी भी परकार का इसकीन प्रॉबलम जल्दी ठीक ना होना दाद खाद खुजली हमेशा होते रहना आपके बाड़ में जिंक के कमी को दर्श के लिए दूद, दही, चिकन और अंडा जैसे चीजों को अपने डाइट में एड़ कर सकते हो तो ये कुछ ऐसे लच्छन थे जिसके मदद से आप ये पता लगा सकते हो कि आपके बाड़ी में किस निउट्रेंस की कमी है और आपको कौन सी बिमारी होने वाली है ये कमेंड देखने के लिए दिल से धन्यवाद